नमस्कार दोस्तों, मैं Piyush Saxena Espire for Learning YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। तो बताइए कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप अच्छे होंगे और साथ ही साथ गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे होंगे और आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक हमारे Espire for Learning YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करें, जिससे जितनी भी अपकमिंग वीडियोस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको डे बाय डे मिलता रहेगा। चलिए अब करते हैं स्टार्ट हमारा आज का सेशन। आज का जो टॉपिक है, अप्रैल में जितनी भी करंट अफेयर रही है सब मैं आपको इसमें बताने जा रहा हूँ। MONTHLY MCQ की ये वीडियो रहेगी, REVISION आपका रहेगा एक तरीके का, आप इसको TEST के तौर पर दीजिए और लास्ट में आपका स्कोर क्या रहा वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अप्रैल 2021 में जितने भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर रही है उससे रिलेटेड एमसीक्यू मैं आपके साथ इसमें डिस्कस करने जा रहा हूं। 100 प्लस एमसीक्यू मैं आपके लिए लेके आया हूं, जो पूरे एमसीक्यू किस पर बेस होंगे तो वो है करंट अफेयर पर, इम्पोर्टेंट करंट अफेयर रहेगी, हर एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है। 1 अप्रैल से 30 अप्रैल तक मंथली करंट अफेयर की वीडियो रहेगी। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएगा। वहां से लिंक पर क्लिक करेंगे, ग्रुप ज्वाइन करेंगे और वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन पर। Which railway zone has become 100% fully electrified recently? हाल ही में 100% पूरी तरीके से विद्युतीकरण होने वाला रेलवे क्षेत्र कौन सा है? तो इसका अगर आंसर आपको तब पता होगा जब आपने करंट अफेयर पढ़ रखी होगी, चाहे आप किसी भी चैनल से पढ़ रहे हों, किसी भी टीचर से पढ़ रहे हों। ये आपका TEST होने जा रहा है MONTHLY MCQ का। और मैं हर हफ्ते रविवार को 8 बजे एक वीडियो आपके लिए लेके आता हूँ वीकली एमसीक्यू की। अगर आपने वो देख रखी होंगी तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगे, इनका आंसर आपको अच्छे से पता होगा। और उनकी पीडीएफ भी हम चैनल पर डलवाते हैं टेलीग्राम चैनल पर, वहां से आप चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। पश्चिम मध्य रेलवे जोन, अभी हाल ही में पश्चिम मध्य रेलवे जोन इलेक्ट्रीफाइड हुआ है, फुली 100% इलेक्ट्रीफाइड, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी एनहेंस करी है लिमिट। अब किस चीज़ की लिमिट एनहेंस करी है? तो maximum balance at the end of the day maintained in a payment bank for maximum for 1 lakh to, अब 1 लाख से कितनी बढ़ा दी है तो वो है 2 लाख। तो 1 लाख से बढ़ाकर 2 लाख कर दी है इंडिविजुअल कस्टमर के लिए पेमेंट्स बैंक की लिमिट। जो पहले मतलब जो बैंक थे उसकी लिमिट 1 लाख थी, अब 2 लाख कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा माई नैप 2020 प्लेटफॉर्म लॉन्च करा गया है? तो किसने लॉन्च करा है इसका आपको आंसर बताना है। National council for teacher education web portal ये लॉन्च करा गया है माई नैप 2020। तो इसका जो आंसर है रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा इसे लॉन्च करा गया है। पूरा क्वेश्चन आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से पीडीएफ में, बस मैं इसमें की पॉइंट आपसे पूछूंगा और उसका आंसर आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। Bhagwati Singh passed away recently, तो अभी हाल ही में भगवती सिंह का निधन हो गया है। उनका क्षेत्र आपको बताना है, ये किस क्षेत्र से संबंधित हैं, मतलब इनका प्रोफेशन क्या था भगवती सिंह का। तो एक फेमस पॉलिटिशियन थी भगवती सिंह, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो आपको याद रखना है कि भगवती सिंह जिनका हाल ही में निधन हो गया है, फेमस पॉलिटिशियन थी, इनका आपको ऐसे ही जो ऑबिचुरीज रहती हैं याद करते चलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में first animal vaccine against novel corona virus register करा गई है, तो ये किस देश ने पहली पशु टीका विकसित करा है? तो वो है रशिया। तो पशु टीका जो पंजीकृत करा है रशिया के द्वारा पंजीकृत करा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the revenue collected from goods and service tax in March 2021? तो मार्च 2021 में अभी हाल ही में ये रिवेन्यू कलेक्शन कितना रहा है जीएसटी का? अब तो अप्रैल का भी यहाँ पे रिलीज कर दिया गया है, 1.41 लाख रहा है अप्रैल में और 1.23 लाख करोड़ रहा है मार्च में। तो ऐसे ही ये मंथली पूछ लिया जाता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स के कितना रेवेन्यू कलेक्शन रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीआरडीओ ने अभी डेवलप करी है light weight bullet proof jacket for requirement of army recently. तो what is the weight of the jacket thus develop? तो डीआरडीओ ने जो ये विकसित करी है डीआरडीओ के लैब के द्वारा हल्के बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित की है। इसका जैकेट का वजन आपको बताना है, तो इसका जो वेट है वो है नाइन के जी, नौ किलोग्राम, नाइन के जी की ये बुलेट प्रूफ जैकेट का वेट है। डीआरडीओ लैब ने इसे विकसित करा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as additional director of Britannia Industry? तो ब्रिटानिया इंडस्ट्री के अतिरिक्त निदेशक के रूप में उर्जित पटेल को अपॉइंट करा गया है। तो आपको याद रखना है उर्जित पटेल ब्रिटानिया इंडस्ट्री के एडिशनल डायरेक्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state recently become the first to provide health insurance for all its residents? तो किसके द्वारा स्वास्थ्य बीमा प्रदान करा गया है, किस राज्य के द्वारा अपने सभी निवासियों को मुफ्त में? तो वो है राजस्थान। राजस्थान के द्वारा इस स्कीम को लॉन्च करा गया है।
तो अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the current cash reserve ratio as the RBI monetary policy. RBI की मौद्रिक नीति के अनुसार वर्तमान नगद आरक्षित अनुपात रहा है 3.5%, 4% है रेपो रेट, 3.35 है रिवर्स रेपो रेट और 4.25 बैंक रेट और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। और जो 18% है वो है S L R, statutory liquidity ratio. तो ये जितने भी बैंकिंग टर्म्स होती हैं एक नंबर में पूछ लिए जाते हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has among the following has received Kalinga Ratna Samman for 2021। तो कलिंग रत्न सम्मान जिसे दिया गया है विश्वभूषण हरिचंदन को। तो आपको याद रखना है विश्वभूषण हरिचंदन को कलिंग रत्न सम्मान दिया गया है 2021 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं, किसको बनाया है? डिजिट इंश्योरेंस ने और चाइनीज स्मार्टफोन मेजर वीवो ने। इन दोनों ने एक ही पर्सन को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, वो है विराट कोहली। विराट कोहली को डिजिट इंश्योरेंस और वीवो दोनों का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त करा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, biggest floating solar power plant of India will be set up in which of the following state. तो भारत का सबसे बड़ा floating solar power plant Telangana राज्य में स्थापित किया जाएगा। तो आपको इसका आंसर याद रखना है तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company has recently achieved the feat of crossing 1 billion transaction on unified payment inter infrastructure. तो किस कंपनी ने हाल ही में यूपीआई इंफ्रास्ट्रक्चर पर अपने 1 बिलियन लेन देन को पार करने की उपलब्धि हासिल की है? तो वो है फोन पे। फोन पे के द्वारा अब ये अचीवमेंट हासिल करा गया है। तो यूपीआई के थ्रू 1 बिलियन ट्रांजैक्शन किसने करे हैं? तो वो है फोन पे। आपको याद रखना है। What is the name former union environment minister and MLA from Gujarat Wankaner who has passed away. तो पूर्व केंद्रीय पर्यावरण मंत्री और गुजरात के वांकानेर से विधायक थे दिग्विजय सिंह जाला, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Hubert Hurkacz has become the first which country's first ATP master. तो ये अब इन्होंने एटीपी मास्टर बने हैं हुबर्ट हरकस। किसको हराया है? तो जैनिक सीनर को हराया है जो इटली के हैं। मियामी ओपन में मेन सिंगल का टाइटल इन्होंने अपने नाम करा है। तो आपको बताना है ये किस देश से हैं हुबर्ट हरकस। तो ये किस देश से हैं? तो वो देश है पोलैंड। पोलैंड देश से हैं हुबर्ट हरकस। इन्होंने द्वारा फर्स्ट एपी मा-, एटीपी मास्टर बने हैं पोलैंड के। जैनिक सीनर को हराया है जो इटली के हैं। मियामी ओपन का मेन सिंगल टाइटल इनके नाम रहा है ह्यूबर्ट हरकस के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following organization has approved a USD 32 million projects to boost health services in Mizoram? निम्नलिखित में से किस संगठन ने <clears throat> मिजोरम में स्वास्थ्य सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए 32 मिलियन अमेरिकी डॉलर की परियोजनाओं को मंजूरी दी है? तो वो है वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक के द्वारा मिजोरम को लोन अप्रूव करा गया है 32 मिलियन का, 32 मिलियन का लोन दिया है। किस क्षेत्र में दिया है? तो हेल्थ सर्विसेज के लिए, बूस्ट हेल्थ हेल्थ सर्विसेज। तो इसका पर्पस भी आपको याद रखते चलना है। पर्पस था हेल्थ सर्विसेज के लिए, मिजोरम को दिए हैं 32 मिलियन। नेक्स्ट, और ये भी लोन का एक पार्ट है कि वर्ल्ड बैंक और AIIB Asian Infrastructure Investment Bank ने अप्रूव करा है लोन को। How much amount for canal canal based drinking water project in Punjab? तो पंजाब को इन्होंने अभी लोन दिया है नहर आधारित पेयजल परियोजनाओं के लिए AIIB ने और वर्ल्ड बैंक ने 300 मिलियन का ये लोन रहा है। तो आपको याद रखना है 300 मिलियन पंजाब को, 32 मिलियन मिजोरम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, thirtieth GD Birla award for scientific research किसको दिया गया है वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए? तीसवा जीडी बिरला पुरस्कार तो सुमन चक्रवर्ती। इनका नेम आपको याद रखना है, अवार्ड देके इनका नेम पूछा जा सकता है। Who is new chief of BCCI anti corruption unit? तो बीसीसीआई की भ्रष्टाचारी विरोधी इकाई का नया प्रमुख कौन है? तो वो है Shabbir H S Khandwala. Shabbir H S Khandwala को बीसीसीआई की भ्रष्टाचारी विरोधी इकाई का एक नया प्रमुख नियुक्त करा गया है। इनका नेम याद रखना है, बीसीसीआई के एंटी करप्शन यूनिट के चीफ बने हैं। नेक्स्ट है, ये प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं किस देश के? फाम मिन चिन। तो इनका देश का नेम आपको बताना है, वो है वियतनाम। तो वियतनाम के जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं फाम मिन चिन, और जो वियतनाम के प्रेसिडेंट के रूप में अपॉइंट हुए हैं Nguyen Xuan Phuc. Nguyen Xuan Phuc president बने हैं, prime minister Pham Minh Chinh. दोनों आपको याद रखने हैं, गुएन जुआन फुक का भी नेम और फाम मिन चिन का भी नेम। नेक्स्ट है, name the artificial intelligence portal recently launched by the Supreme Court of India. तो हाल ही में भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा शुरू किए गए कृत्रिम बुद्धि पोर्टल का नाम बताइए, तो वो है सुपास। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने इस artificial intelligence portal SUPASS, Supreme Court portal assistance in courts दक्षता के लिए लॉन्च करा है। तो इसकी फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है सुपास की।
किसके द्वारा लॉन्च करा गया है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा। एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल है SUPACE, S U P A C E. Next question है, Who among the following has top 35th Forbes annual World's Billionaire list? निम्नलिखित में से किसने 35वें फोर्ब्स की वार्षिक विश्व की अरबपति सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त करा है? तो वो है जेफ बेजोस। जेफ बेजोस के द्वारा टॉप करा गया है फोर्ब्स की बिलियनरीज की लिस्ट में। थर्टी फिफ्थ फोर्ब्स की ये लिस्ट रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी किसको अपॉइंट करा गया है new chairman and managing director of SIDBI. तो निम्नलिखित में से सिडबी के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में जिन्हें अपॉइंट करा गया है वो हैं एस रमन। एस रमन याद रखना है, इनका नेम सीएमडी बने हैं सिडबी के, small industrial development bank of India. Next question है, which of the following has developed an advanced chaff technology to safeguard naval ship from missile attack? निम्नलिखित में से किसने नौसेना के जहाज़ों को मिसाइल हमले से बचाने के लिए एक उन्नत प्रौद्योगिकी विकसित की है? तो डीआरडीओ के द्वारा इसे लॉन्च करा गया है, defence research and development organisation के द्वारा इस प्रौद्योगिकी को लॉन्च करा गया है, इस एडवांस शेफ टेक्नोलॉजी को। नेक्स्ट है doctor Chintan Vaishnav has appointed as a mission director of AIM, the government flagship initiative under NITI Aayog. तो what does A stand in AIM? तो डॉक्टर चिंतन वैष्णव को एम का मिशन डायरेक्टर नियुक्त करा गया है, जो नीति आयोग के तहत सरकार की प्रमुख पहल है। तो एम में ए का अर्थ क्या है वो आपको बताना है। तो एम का मतलब ए का है अटल इनोवेशन मिशन। तो अटल इनोवेशन मिशन के जो अपॉइंट हुए हैं मिशन डायरेक्टर वो हैं चिंतन चिंतन वैष्णव। तो ये आपको याद रखना है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो आपको ये याद रखना है, ए की फुल फॉर्म है अटल, आई से इनोवेशन, एम से मिशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following has been appointed as a revenue secretary under the ministry of finance? तो वित्त मंत्रालय के नए राज्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो हैं तरुण बजाज। अभी हाल ही में रिवेन्यू सेक्रेटरी बने हैं, इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी बने हैं और फाइनेंस सेक्रेटरी, तीनों अपॉइंट हुए हैं। तो जो इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी के रूप में अपॉइंट हुए हैं, कैबिनेट ने नए आर्थिक मामलों के सचिव में जिन्हें अपॉइंट करा है वो हैं अजय सेठ। अजय सेठ की मंजूरी दी है इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी के रूप में। तो दो हो गए, एक revenue secretary Tarun Bajaj, economic affair secretary Ajay Seth और फाइनेंस सेक्रेटरी मैं आपको आगे बताऊंगा।
नेक्स्ट है which country will not participate in Tokyo Olympic this year to protect its athlete amid the corona virus pandemic. Corona virus महामारी के बीच उत्तरी कोरिया ने अपने एथलीटों की रक्षा के लिए टोक्यो ओलंपिक में भाग नहीं लेगा, तो आपको याद रखना है। Which among the following has launched a platinum family banking program? तो किस बैंक ने एक प्लेटिनम परिवार बैंकिंग कार्यक्रम शुरू किया है? तो वो है H D F C bank. H D F C bank के द्वारा इसे लॉन्च करा गया है। तो आपको ये भी याद रखते चलना है कि बैंकिंग न्यूज़ भी है, ये SSC में पूछी जाती हैं, तो आप ये मत लीजिएगा कि ये बैंकिंग न्यूज़ है तो ये SSC में नहीं पूछी जाएगी। तो अभी हाल ही में निर्मला सीतारमण ने second virtual G twenty finance minister and central bank governors meeting में पार्टिसिपेट करा है। तो which country is the president of the meeting? तो निर्मला सीतारमण ने अभी जी ट्वेंटी वित्तीय मंत्री और सेंट्रल बैंक गवर्नर्स की मीटिंग में भाग लिया है, इसके अध्यक्षता कर रहा है इटली। तो इटली इस बार 2021 के जी ट्वेंटी समिट की अध्यक्षता कर रहा है। 2022 में इंडोनेशिया करेगा और 2023 में अपना प्यारा भारत करेगा, जो एटीन्थ अठारहवां संस्करण होगा। और इस बार जो चल रहा है वो सोलहवां संस्करण है जी ट्वेंटी का। और 2020 में सऊदी अरब ने करा था पंद्रहवां संस्करण। तो आपको पीछे वाला भी याद करते चलना है। तो निर्मला सीतारमण के द्वारा इसमें अटेंड करा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who become the first Indian woman sailor to qualify for the Olympic? Olympic के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला नाविक कौन बनी है? तो वो है नेत्रा कुमानन। नेत्रा कुमानन पहली महिला, वो भी भारतीय नाविक बनी है जिन्होंने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करा है, तो वो है नेत्रा कुमानन। आपको याद रखते चलने हैं, एक एक नंबर में ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, आपको याद रखते चलने हैं। The updated version of Prime Minister Narendra Modi's book named Exam Warrior was launched. Exam Warrior first published in प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की परीक्षा वॉरियर्स नामक पुस्तक का अद्यतन संस्करण लॉन्च किया गया है। तो परीक्षा वॉरियर पहली बार किस वर्ष में प्रकाशित हुई थी? तो वो है 2018। तो आपको ये डेट भी याद रखते चलनी है कि किस सन में या फिर किस ईयर में पहला वर्जन लॉन्च करा गया था एग्जाम वॉरियर का, जिसका अभी हाल ही में अपडेटेड वर्जन लॉन्च करा गया है। तो वो 2018 में पहला संस्करण आया था। नरेंद्र मोदी जी की बुक है ये एग्जाम वॉरियर, अभी हाल ही में इसका अपडेटेड वर्जन लॉन्च करा गया है। Who among the following has been awarded Devi Shankar Awasthi Award 2020? निम्नलिखित में से किसे देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो वो हैं आशुतोष भारद्वाज। आशुतोष भारद्वाज को इसे सम्मानित करा गया है देवी शंकर अवस्थी अवार्ड 2020। तो इनका नेम आपको याद रखना है आशुतोष भारद्वाज का।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Name the Indian billionaires who has top the Forbes list of India tenth richest billionaires for the year 2021। तो उस भारतीय अरबपति का नाम बताइए जिसने वर्ष 2021 के लिए भारत के 10 सबसे अमीर अरबपतियों की फोर्ब्स सूची में शीर्ष स्थान हासिल करा है, वो है मुकेश अंबानी। तो मुकेश अंबानी इंडिया में टॉप पर रहे हैं बिलियनरीज की लिस्ट में, और जो वर्ल्ड में है, वर्ल्ड में ये टेंथ प्लेस पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the first mutual fund house in India to cross the rupees five lakh crore average asset under management. तो ए ए यू एम क्या है? एवरेज एसेट्स अंडर मैनेजमेंट के थ्रू इन्होंने फाइव लाख करोड़ का टारगेट पूरा कर लिया है म्यूचुअल फंड हाउस ने। तो ये आप किसके द्वारा ये अचीवमेंट करा गया है, उस म्यूचुअल फंड हाउस का नेम आपको बताना है। तो वो है SBI mutual fund. SBI mutual fund ने पाँच लाख करोड़ का एवरेज एसेट्स अंडर मैनेजमेंट इसे कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been made the brand ambassador for Punjab anti corruption vaccination programme. Punjab के एंटी कोरोना वायरस टीकाकरण कार्यक्रम के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, तो वो किसको बनाया है पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा? तो वो है सोनू सूद। सोनू सूद को इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया है Punjab anti corona virus vaccination programme. तो वो ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? सोनू सूद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि twenty fourth chief election commissioner of India किसे अपॉइंट करा गया है? भारत के चौबीसवें मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? तो वो हैं सुशील चंद्र। इनका नेम आपको याद रखना है। और ये किस नंबर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने हैं? तो twenty fourth Sushil Chandra. Sushil Chandra election commissioner of India twenty fourth पे बने हैं ये twenty fourth chief election commissioner. Next question है, who has taken over deputy chief of army staff of Indian army. भारतीय सेना के उप सेना प्रमुख के रूप में किसने पदभार संभाला है? उपेंद्र द्विवेदी। उपेंद्र द्विवेदी डिप्टी चीफ बने हैं इंडियन आर्मी के, तो आपको ये याद रखना है उपेंद्र द्विवेदी का नेम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में एक स्कीम लॉन्च करी है विकास नव संजीवनी फॉर मेडिकल सेक्टर। तो किस बैंक ने चिकित्सा क्षेत्र के लिए विकास नव संजीवनी ऋण योजना शुरू करी है? तो उस बैंक का नेम आपको बताना है। तो वो बैंक का नेम है कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक। कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक के द्वारा इसे लॉन्च करा गया है विकास नव संजीवनी। इस स्कीम को लॉन्च करा है कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक ने फॉर मेडिकल सेक्टर के लिए। तो विकास नव संजीवनी कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक ने लॉन्च करी है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। With, with which bank India with which country है India has announce the launch of the strategic partnership in water sector. तो वाटर सेक्टर के क्षेत्र में भारत ने जल क्षेत्र में रणनीतिक साझेदारी शुरू करने की घोषणा करी है किस देश के साथ? तो वो देश है नीदरलैंड। इस देश का नेम आपको याद रखना है। इंडिया और नीदरलैंड के बीच वाटर सेक्टर के लिए पार्टनरशिप हुई है, तो आपको याद रखना है जल क्षेत्र के संबंध में। नेक्स्ट है Anshu Malik, Sonam Malik has secured the Tokyo Olympic berth, both are related to which sports. तो अभी हाल ही में अंशु मलिक, सोनम मलिक ने टोक्यो ओलंपिक बर्थ हासिल करी है, दोनों किस खेल से संबंधित है? तो वो खेल है रेसलिंग, कुश्ती से संबंधित है अंशु मलिक और सोनम मलिक, दोनों का नेम आपको याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले अगर आपने वीडियो लाइक नहीं करी है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Indian Council for Cultural Relation has unveiled world's first gamified Sanskrit learning app in Bangladesh. What is the name of application? भारतीय संस्कृति संबंध परिषद आईसीसीआर ने बांग्लादेश में दुनिया की पहली गेमिफाइड संस्कृत शिक्षण ऐप का अनावरण किया है। इसका नेम है, आप देख रहे हैं, लिटिल गुरु। लिटिल गुरु इस एप्लीकेशन का नेम है। बांग्लादेश में इसे लॉन्च करा है Indian Council of Cultural Relation. Next question है, which of the following has launched rewards 123 saving account to offers benefit on digital transaction. निम्नलिखित में से किसने डिजिटल लेन देन पर लाभ प्रदान करने के लिए रिवॉर्ड्स 123 लॉन्च करा है? एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने रिवॉर्ड्स 123 बचत खाता लॉन्च करा है एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने। तो पेमेंट्स बैंक की जो लिमिट थी डिपॉजिट की 1 लाख से कितने बढ़ा दी है, तो वो 2 लाख कर दी है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which institute has secured top position among the best higher education institute in India in academic ranking of world university 2020। किस संस्थान ने विश्वविद्यालयों की अकादमिक रैंकिंग 2020 में भारत के सर्वश्रेष्ठ उच्च शिक्षा संस्थानों में शीर्ष स्थान प्राप्त करा है? तो वो कौन सा संस्थान है, कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसके द्वारा शीर्ष स्थान हासिल करा गया है? तो वो है I I S C Bangalore. I I S C Bangalore के द्वारा टॉप पोजीशन हासिल करी गई है, टॉप पर रहा है ये यूनिवर्सिटी I I S C Bangalore. तो आपको ये भी याद करते चलने हैं। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which municipal corporation has issued India's first municipal green bond. तो किस नगर निगम ने भारत का पहला नगर पालिका ग्रीन बॉन्ड जारी किया है? तो वो कौन सा है, किसके द्वारा ग्रीन बॉन्ड जारी करा गया है नगर पालिका का पहला ग्रीन बॉन्ड? तो वो है गाजियाबाद।
उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद के द्वारा भारत का पहला नगर पालिका ग्रीन बॉन्ड जारी किया गया है, तो आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who has been appointed as the first woman Director General of National Council of Applied Economic Research? तो NCAER, National Council of Applied Economic Research की पहली महिला महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो कौन है, उनका नेम आपको बताना है। अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। तो NCAER की जो वुमन डायरेक्टर जनरल बनी है पहली, तो वो कौन है? वो है पूनम गुप्ता। इनका नेम आपको याद रखना है, पूनम गुप्ता का। चलते अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं करा है तो जहां तक आपकी रीच हो, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, हर जगह वीडियो को जल्दी से जल्दी शेयर करें और लास्ट तक बने रहें, क्योंकि लास्ट तक जितने भी एमसीक्यू हैं इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब ये लेजेंडरी कोच संजय चक्रवर्ती, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है, ये शूटिंग से संबंधित है, तो आपको याद रखना है शूटिंग से संबंधित हैं संजय चक्रवर्ती, फेमस कोच थे शूटिंग के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, private life insurance Pramerica, Pramerica life insurance announced the appointment of whom as its MD and CEO. जीवन निजी जीवन बीमा कंपनी प्रामेरिका लाइफ इंश्योरेंस ने किसे एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त की घोषणा की है? तो वो कौन बने हैं इसके MD and CEO Pramerica life insurance के? तो वो हैं कल्पना सम्मत। कल्पना सम्मत का नेम आपको याद रखना है, एमडी एंड सीईओ बनी है प्रामेरिका लाइफ इंश्योरेंस की कल्पना सम्मत। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who has won ICC women's player of month award? तो आईसीसी हर महीने अब जनवरी से ये अपना मंथ अवार्ड लेके आ रहा है। तो इस बार का जो आईसीसी महिला खिलाड़ी का जो महीना के तौर पे जो रही है पूरे मंथ में जिनका प्रदर्शन अच्छा रहा है, वो प्रदर्शन के लिए ICC women's player of month award जिसको मिला है उनका नेम आपको बताना है, वो किसको दिया गया है पूरे महीने में जिसने सबसे अच्छा प्रदर्शन करा है। लिजेल ली साउथ अफ्रीका की हैं, इन्हीं को ही ICC women's player of month award दिया गया है मार्च महीने का। ऐसी फरवरी में भी दिया गया था और जनवरी में भी दिया गया था, तो उनके भी आपको नेम याद रखने हैं कि जनवरी में किसको दिया था, फरवरी में किसको दिया गया है, और अब मार्च में जो ICC player of month award है मेंस कैटेगरी में वो दिया गया है भुवनेश्वर कुमार को। ये इंडिया से हैं भुवनेश्वर कुमार, इनको ICC player of the month पुरस्कार दिया गया है, क्रिकेट से संबंधित हैं। भुवनेश्वर कुमार और लिजेल ली दोनों क्रिकेट के प्लेयर हैं और दोनों की मार्च मंथ का अवार्ड दिया गया है आईसीसी के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बलवीर सिंह जूनियर, जिन ये सिल्वर मेडल विनर हैं, एशियन गेम्स इंडियन के हैं ये। अब ये एशियन गेम्स इंडियन के थ्रू किस गेम से संबंधित हैं वो आपको बताना है। बलवीर सिंह जूनियर जो उन्नीस सौ अट्ठावन में के एशियाई खेलों में रजत पदक जीतने वाले भारतीय किस टीम के सदस्य थे? तो वो टीम या वो किस स्पोर्ट से संबंधित थे? तो वो है hockey. Balvir Singh junior hockey से संबंधित थे। Who among the following will take charge as Director General of National Anti-Doping Agency? निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रीय डोपिंग एजेंसी के महानिदेशक के रूप में कार्यभार संभालेंगे? तो सिद्धार्थ सिंह लोंगजम। सिद्धार्थ सिंह लोंगजम को नाडा एंटी डोपिंग एजेंसी का डायरेक्टर जनरल अपॉइंट करा गया है। तो सिद्धार्थ सिंह लोंगजम का नेम आपको याद रखना है। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ीसा गवर्नमेंट ने डिसाइड करा है to set up a water academy. अब ये वाटर एकेडमी किस सिटी में लॉन्च करी जाएगी, उड़ीसा की इस्टेब्लिश की जाएगी? तो वो है भुवनेश्वर। भुवनेश्वर में उड़ीसा सरकार ने ये बताया है कि जल अकादमी स्थापित करेंगे भुवनेश्वर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ISRO, Indian Space Research Organisation, ये स्पेस एजेंसी है, इसने एग्रीमेंट करा है किस देश की एजेंसी के साथ जो जिसका नेम है C N E S for cooperation in its first human space mission Gaganyaan. तो गगनयान मिशन के लिए पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान के इसमें सहयोग के लिए फ्रांस की स्पेस एजेंसी है सी एन ई एस, इसके साथ समझौता करा है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने, जो इंडिया की है, इन्हें फ्रांस की space agency C N E S के साथ समझौता करा है। अब आते हैं विजडन अल्मानेक की तरफ कि ODI player of decade twenty hundred ten या टू थाउजेंड टेन के जो विजडन अल्मानेक रहे हैं दो हज़ार दस में किसे चुना गया है पूरे दशक के लिए, तो वो हैं विराट कोहली। अभी विजडन अल्मानेक की ये लिस्ट जारी करी गई थी, किसको कौन सा अवार्ड दिया गया है ये सब मैं आपको लिस्ट के थ्रू इसमें बताऊंगा कि जो ODI player of a decade दो हज़ार दस में कौन रहा है और पीछे के भी मैं आपको इसमें बताऊंगा। बेस्ट प्लेयर कौन रहे हैं पूरे साल के और वुमेन्स में कौन रहे हैं, वो सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो Indian captain Virat Kohli Wisden Almanack's ODI player of two thousand ten, दो हज़ार दस के जो प्लेयर अपॉइंट या प्लेयर बने हैं विराट कोहली को इन इसमें चुना गया है। सचिन तेंदुलकर उन्नीस सौ नब्बे के दशक में, कपिल देव उन्नीस सौ अस्सी के दशक में। तो ये तीन भारतीय हैं जिनको विजडन अल्मानेक पूरे डिकेड के लिए अपॉइंट करा गया है। अब ये बेन स्टोक्स इंग्लैंड के ऑलराउंडर हैं, इनको leading cricketer of the year. अब ये डिकेड की बात नहीं चल रही है, अब ये leading cricketer of the year रहे हैं बेन स्टोक्स और Beth Mooney leading women's cricketer in the world. और वेस्ट इंडीज के allrounder Kieron Pollard was adjudged the leading T twenty cricketer in the world.
तो Kieron Pollard T twenty cricketer in the world रहे हैं पूरे साल में, Beth Mooney women's cricketer in the world और साथ ही Ben Stokes leading cricketer of the world. तो इनके नेम आपको याद रखने हैं। और विराट कोहली पूरे डिकेड के 2010 जो रहा है पूरा डिकेड 2010 उसके जो विजडन अल्मानैक के लिए अपॉइंट हुए हैं विराट कोहली। और ये कुछ नेम हैं जिनको Wisden cricketer of the year 2010 के लिए अपॉइंट करा गया है। तो Jason Holder, Mohammad Rizwan, Dom Sibley, Jack Crawley और डैरन स्टीवंस, इनके नेम भी आपको याद रखने हैं। बाकी ऊपर के आपको अच्छे से याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of India in 2021 inclusive internet index. तो अभी हाल ही में 2021 में समावेशी इंटरनेट सूचकांक में भारत की रैंक 49 रही है। इंडिया उनचासवें स्थान पर रहा है। वैश्विक स्तर पर भारत को उनचासवें स्थान पर रखा गया है। यह थाईलैंड के साथ अपनी रैंक साझा करता है। रिप्रेजेंटिंग समावेशी इंटरनेट सूचकांक ने 120 देशों का सर्वेक्षण किया है। तो उनचासवीं जो ये प्लेस रहा है इस पर थाईलैंड भी है और इंडिया भी है इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who has been named the who has been named for life time achievement award at seventy eighth Venice International Film Festival. अठहत्तरवें वेनिस अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में जो अवार्ड दिया गया है life time achievement award Roberto Benigni को। रॉबर्टो बेनिगनी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया, दिया गया है। अब जितने भी ये अवार्ड रहे हैं बाफ्टा के थ्रू अवार्ड दिए गए हैं और ऑस्कर अवार्ड, ये सब मैं आपको एक ही साथ करवाऊंगा क्योंकि जिनको बाफ्टा अवार्ड मिला है उन्हीं को ही ऑस्कर अवार्ड दिया गया है। अब ये सीबीआई के फॉर्मर डायरेक्टर थे, former central central bureau of investigation के जो डायरेक्टर रंजीत सिन्हा, इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो Ranjit Sinha former CBI director थे, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has recently bought AI speech tech firm Nuance for 19.7 billion. निम्नलिखित में से किसने हाल ही में एआई भाषण तकनीक फर्म नुएंस को 19.7 बिलियन में खरीदा है? तो वो है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट ने नुएंस को 19.7 बिलियन में बाय करा है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country become the first country to introduce a law that will require financial firm to explain how they would manage climate related risk and opportunities. कौन सा देश एक कानून लाने वाला पहला देश बन गया है जिसे वित्तीय फर्मों को यह समझाने की आवश्यकता होगी कि वे जलवायु संबंधित जोखिमों और अवसरों का प्रबंधन कैसे करें। तो ये किसके द्वारा कानून पारित करा गया है? तो वो है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड के द्वारा इसे लाया गया है। तो आपको याद रखना है जलवायु संबंधित जोखिमों और अवसरों का प्रबंधन कैसे करें।
नेक्स्ट है Ahmed Hussain Lala, who has been passed away recently, was a renowned player from which field? अब ये किस क्षेत्र से संबंधित है या फेमस प्लेयर थे तो वो किस गेम के थे वो आपको बताना है। अहमद हुसैन लाला ये फेमस प्लेयर थे, वो किस से संबंधित हैं तो ये हैं फुटबॉल, फुटबॉल प्लेयर थे अहमद हुसैन लाला। इनका नेम और इनका फील्ड आपको याद रखना है। प्लेयर थे फुटबॉल, फुटबॉलर थे अहमद हुसैन लाला। इनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में लॉन्च करा गया है first ever mega food park. तो mega food park and food processing unit in India at Phanidhar in Mehsana district, district of Gujarat. तो गुजरात के मेहसाणा जिले के फणीधर में किस देश ने भारत के पहली बार मेगा फूड पार्क और खाद्य प्रसंस्करण इकाई शुरू की है? तो आप देख ही रहे हैं इटली। इटली के द्वारा इसे लॉन्च करा गया है मेगा फूड पार्क को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following has been has won gold in Asian wrestling championship by defeating Taipei's Meng Huzan है। तो ये निम्नलिखित में से किसने ताइपे के मैंग हसन हेसेह को हराकर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है? तो वो हैं विनेश फोगाट। विनेश फोगाट ने ताइपे की मैग हसन हेसे को हराकर ये स्वर्ण पदक जीता है एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following has won Emilia Romagna Formula One Grand Prix 2021? तो इन इमोला इटली में ये हुआ है। इटली के इमोला में Emilia Romagna F one Grand Prix Max Verstappen के द्वारा जीता गया है 2021 का। Max Verstappen Red Bull team से हैं और ये नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been reappointed MD and CEO of DCB bank by RBI? तो डीसीबी बैंक के जो एमडी एंड सीईओ बने हैं वो हैं Murali M Natarajan. Murali M Natarajan DCB bank के एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके, किसने अभी set a new world record in women's 49 KG clean and jerk with a massive 119 KG lift at Asian wrestling championship in Tashkent. तो किसके द्वारा ताशकंद में एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप में महिलाओं के उनचास किलोग्राम क्लीन एंड जर्क में 119 किलोग्राम भारोत्तोलन के साथ एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है मीराबाई चानू ने। मीराबाई चानू के द्वारा ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में।
बढ़ते हैं आगे। Anshu Malik, Sarita Mor and Divya Kakran has won gold medal in Asian wrestling championship. तो Asian wrestling championship is being held in Anshu Malik, Sarita Mor and Divya Kakran ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। अब ये एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप किस देश में आयोजित की जा रही है? अगर आपको पता है तो बताइए। आंसर रहेगा अल्माटी, कजाकिस्तान। ऐसे ही बोलते चलिए मेरे साथ तो आपको ये याद होते चलेंगे। तो अल्माटी कजाकिस्तान में इसे आयोजित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who what was the rank in India of India in Henley passport index. तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में जो भारत की रैंक रही है, पहले एट्टी फिफ्थ हो गई थी लेकिन अब इसे दोबारा चेंज करा गया है। ये आई है, इसमें एट्टी फोर्थ प्लेस पर रहा है भारत। टॉप करा है जापान ने, इसे जापान के द्वारा टॉप करा गया है। और जो लास्ट कंट्री रही है वो है अफगानिस्तान। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में इंडिया की रैंक एट्टी फोर्थ है, आपको याद रखनी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले लाइक करना ना भूलें। तो गंजाम वेंकट सुब्बा, गं-, Ganjam Venkat Subbaiah passed away recently. अब ये किस क्षेत्र से संबंधित थे? ये फेमस कार्डियोलॉजिस्ट थे या खगोल भौतिकीविद थे, ये फेमस लेखक थे। ये आपको याद रखना है। फेमस राइटर थे गंजाम वेंकट सुब्बिया, इनका हाल ही में निधन हो गया है। ये ओबिचुरीज ज़्यादा देखने मिल रही हैं कोरोना काल में, इंपॉर्टेंट भी हैं, एक नंबर से ये पूछ ली जाएंगी। RBI set up a committee to review working of asset reconstruction company. The panel will be headed by RBI के एसेट, आरबीआई ने एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनियों के कामकाज की समीक्षा करने के लिए एक समिति का गठन किया है। अब इस पैनल, जो पैनल बनाया है, इसके अध्यक्ष कौन है, इस कमेटी के अध्यक्ष कौन है? तो वो हैं सुदर्शन सेन। सुदर्शन सेन इसको हेड करेंगे। एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनियों के लिए रिव्यू वर्किंग के लिए एक कमेटी बनाई गई है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, life insurance corporation of India has appointed home ground payment player. अब किसको इसने अपॉइंट करा है? To facilitate its digital payment. तो भारतीय जीवन बीमा निगम ने अपने डिजिटल भुगतानों को सुविधाजनक बनाने के लिए होम ग्राउंड पेमेंट खिलाड़ी के रूप में कौन है जिसको अपॉइंट करा है? तो वो है पेटीएम। पेटीएम को अपॉइंट करा है एलआईसी ने। किसके लिए? To facilitate its digital payment. तो वो कौन है? वो है पेटीएम। नेक्स्ट है, who among the following has won Monte Carlo 2021 tennis title in tennis. तो निम्नलिखित में से किसने टेनिस में मोंटे कार्लो 2021 का खिताब जीता है? तो उनका नेम है स्टेफनोस तिस्तिपास। स्टेफनोस तिस्तिपास के द्वारा मोंटे कार्लो 2021 का टाइटल जीता गया है। टेनिस से संबंधित है, मोंटे कार्लो टेनिस ओपन रहता है। स्टेफनोस तिस्तिपास के द्वारा इसे जीता गया है। तो इनका नेम आपको याद रखना है। आगे एक न्यूज़ और है इसी से संबंधित, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following state government retired the committee of the state to achieve Har Ghar Jal target 2022। तो निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने 2022 तक हर घर जल लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए राज्य की प्रतिबद्धता को दोहराया है? तो वो है पंजाब। पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा इसे दोबारा करा गया है हर घर जल स्टेट। ये इसकी स्कीम थी पंजाब गवर्नमेंट की। 2022 का इन्होंने टारगेट सेट करा है। Which of the following organization has developed a SpO2 based supplementary oxygen delivery system for soldiers serving in extremely high altitude areas and COVID-19 pandemic? तो ये SpO2 लिखा है, ये O2 मतलब ऑक्सीजन। कोविड नाइन्टीन रोगियों में सेवारत सैनिकों के लिए SpO2 आधारित पूरक ऑक्सीजन वितरण प्रणाली DRDO के द्वारा विकसित करी गई है। तो DRDO defence research development organisation. For union minister Bachi Singh Rawat has passed away, he was served as the. अब ये बाची सिंह ये फॉर्मर मिनिस्टर थे, यूनियन मिनिस्टर थे, इनका निधन हो गया है। अब आपको बताना है ये किस क्षेत्र में यूनियन मिनिस्टर थे, मतलब इनका विभाग कौन सा है। तो उस विभाग का नेम है union minister of state for science and technology minister थे बाची सिंह, यूनियन मिनिस्टर थे। इनका विभाग का नेम था union minister of state for science and technology. Next question है, what is the rank of India in world press freedom index 2021? विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत का रैंक क्या है? तो वो है 142। इसका पिछले साल भी रैंक 142 था, भारत 142वें स्थान पर था और इस बार भी 142वें स्थान पर है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में। पब्लिश कौन करता है? Reporters without border, Paris France में इसका हेडक्वार्टर है। नॉर्वे के द्वारा टॉप करा गया है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में। और अभी इसका ही वर्ल्ड प्रेस डे भी रहा है 3 मई को, तो वो भी मैं आपको इसमें बताऊंगा जो मई की हम वीकली एमसीक्यू की वीडियो लेके आएंगे। What is the name of 13th governor of RBI who headed Committee on Financial System 1991 and Committee of Banking Sector 1998 has passed away? तो ये आरबीआई के थर्टीथ नंबर के जो गवर्नर थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, इन्होंने काफ़ी, जिसने वित्तीय प्रणाली 1991 और बैंकिंग सुधार समिति 1998 की समिति का नेतृत्व किया था, तो एम नरसिम्हन थे, जिनके द्वारा इन दो कमेटियों को हेड करा गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम्स के लिए। आरबीआई के 13वें गवर्नर का नेम पूछ लिया जाएगा, वो है एम नरसिम्हन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, India has signed a technical cooperation agreement with which country? तो title cities combating plastic entering the marine environment. तो भारत ने किस देश के साथ एक तकनीकी सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं जिसका शीर्षक है समुद्री पर्यावरण में प्लास्टिक के संयोजन वाले शहर? तो वो है जर्मनी। जर्मनी के द्वारा ये समझौते पर हस्ताक्षर करे गए हैं। इंडिया एंड जर्मनी के बीच ये एग्रीमेंट रहा है सिटीज कॉम्बैटिंग प्लास्टिक पॉल्यूशन के थ्रू, इसका टाइटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, NASA experimental helicopter Ingenuity is the first powered control flight of an aircraft on. तो ये आपको बताना है नासा के प्रौद्योगिक हेलीकॉप्टर इंजीन्यूटी ये किस, आपको बताना है कि ये किसका विमान रही है संचालित नियंत्रित उड़ान। तो मंगल प्लेनेट पर, मंगल उपग्रह पर ये सफलतापूर्वक इसकी उड़ान रही है। इंजीन्यूटी इसका नेम आपको याद रखना है। Who among the following become the first Indian woman to scale Mount Annapurna, Nepal? निम्नलिखित में से कौन माउंट अन्नपूर्णा नेपाल को स्केल करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है? तो वो है Priyanka Mohite. Priyanka Mohite first Indian woman बनी है टू स्केल माउंट अन्नपूर्णा, और ये कहाँ पर है? नेपाल में है। अब Priyanka Mohite from Satara in West Maharashtra से बिलोंग करती हैं, has scaled Mount Annapurna the tenth highest, अब ये टेंथ हाईएस्ट माउंटेन पीक है in the world, becoming the first Indian woman climbing to achieve the feat. तो आपको ये याद रखना है, प्रियंका मोहिते इनके द्वारा इस अचीवमेंट हासिल करा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Loujain Al Hathloul has won the top Europe, Europe right award Vaclav Havel human right prize for women's right. She is from which country? तो लॉजन अल हथलौल ने शीर्ष यूरोप अधिकार पुरस्कार जीता है। वैकल हैवले मानवाधिकार पुरस्कार महिलाओं का अधिकार है ये, वह किस देश का है? तो ये सऊदी अरब का ये अवार्ड है जो किसके द्वारा जीता गया है? तो लॉजन अल हथलौल। नेम आपको याद रखना है, इंटरनेशनल न्यूज़ है, इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाएगा। Who has been appointed as ambassador of Puma? Puma के राजदूत के रूप में वॉशिंगटन सुंदर और देवदत्त पाडिकल दोनों को अपॉइंट करा गया है brand ambassador of Puma. Next question है, which state government will run a no mask no movement campaign across the state to break the infection chain? संक्रमण श्रृंखला को तोड़ने के लिए कौन सी राज्य सरकार राज्य भर में नो मास्क नो मूवमेंट अभियान चलाएगी? तो वो है राजस्थान। राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा no mask no movement campaign launch करा गया है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tamil Nadu's के उस चेस प्लेयर का नेम बताना है जो अभी इंडिया के सिक्सटी एट्थ चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं। तो तमिलनाडु के उन प्लेयर का नेम है जो भारत के सिक्सटी एट्थ चेस या शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं, तो वो हैं अर्जुन कल्याण। इनका नेम आपको याद रखना है अर्जुन कल्याण का। चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं ये, तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, तो इनका नेम आपको याद रखना है। और जो सिक्सटी सेवेंथ चेस ग्रैंड मास्टर हैं लियोन मंडल का, और सिक्सटी सिक्स जी आकाश। तो पीछे वाले भी आपको याद रखते चलने हैं। What is the name of renowned Islamic scholar and peace activist who has passed away recently? तो एक प्रसिद्ध इस्लामी विद्वान और शांति कार्यकर्ता का नेम आपको बताना है जिनका हाल ही में निधन हो गया। तो मौलाना वहीउद्दीन खान। मौलाना वहीउद्दीन खान ये एक फेमस इस्लामिक स्कॉलर हैं और पीस एक्टिविस्ट हैं। इनको इसी साल पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been chosen as external auditor by Organisation for Prohibition of Chemical Weapon? तो OPCW के द्वारा किसको एक्सटर्नल ऑडिटर नियुक्त करा गया है? तो जिन्हें संगठन द्वारा, अभी संगठन कौन सा है? तो Organisation Prohibition of a Chemical Weapon, तो जीसी मुर्मू को इसके एक्सटर्नल ऑडिटर के रूप में अपॉइंट करा गया है। और ये OPCW का जो हेडक्वार्टर है द हैग नीदरलैंड में है। वहीं पर the International Court of Justice का भी हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Prime Minister Narendra Modi is participating in Leaders Summit on climate, तो व्हाट इज द थीम? तो इसकी थीम आपको बतानी है। लीडर्स समिट की थीम क्या रही है? तो वो है our climate sprint to 2030, our climate sprint to 2030, 2030, our climate sprint to 2030, इसकी थीम रही है लीडर समिट की। नेक्स्ट जो रैंक है, इंडियाज रैंक रही है ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में 2021 में ये रिलीज करी गई है। और इंडिया की रैंक क्या है? तो वो है eighty seventh global energy transition index 2021 में भारत की रैंक एट्टी सेवन्थ रही है। तो ये आपको रैंक का नेम याद रखना है, global energy transition index. Top करा है स्वीडन ने, लास्ट पे जो कंट्री है वो है जिम्बाब्वे। तो जिम्बाब्वे और स्वीडन ये टॉप और लास्ट कंट्री रहे हैं। एटी सेवन्थ पे है ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में इंडिया। इंडिया की रैंक भी आपको याद रखती चलनी है। The world book capital for 2021, तो अभी 23 अप्रैल को world book and copyright day celebrate करा गया था। तो जो वर्ल्ड बुक कैपिटल रही है 2021 की, वो आपको बताना है, पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तिब्लिसी जॉर्जिया, जॉर्जिया की कैपिटल है तिब्लिसी, इसी को ही वर्ल्ड बुक कैपिटल अनाउंस करा गया है, तो आपको ये याद रखना है।
अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who has been appointed as a chairperson of a NASSCOM? तो नैसकॉम के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो है रेखा एम मेनन। रेखा एम मेनन को अपॉइंट करा गया है नैसकॉम के अध्यक्ष के रूप में। इनका नेम आपको याद रखना है। नैसकॉम का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। Who has been appointed as HDFC Bank's part time chairman? तो HDFC bank के अंशकालीन अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो है अतनु चक्रवर्ती। अतनु चक्रवर्ती को अपॉइंट करा गया है HDFC bank के पार्ट टाइम चेयरमैन के रूप में। इनका नेम भी आपको याद रखते चलना है। जो अपॉइंटमेंट होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं एग्जाम्स के लिए। अब आते हैं who among the following won Nelson Mandela World Humanitarian Award 2021 by Diplomatic Mission Global Peace. तो आपको बताना है Nelson Mandela World Humanitarian Award किसको दिया गया है। नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 जो जीता है रुमाना सिन्हा सहगल के द्वारा इस अवार्ड को विन करा गया है। तो रुमाना सिन्हा सहगल को ये अवार्ड दिया गया है नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021। किसको दिया है? रुमाना सिन्हा सहगल को। अब ये एक्सरसाइज रही है वरुणा 2021, इसका जो संस्करण है नाइनटीथ एडिशन था, 19वां संस्करण रहा है। बायलेटरल एक्सरसाइज है, navy exercise conducted between Indian navy with which navies of which country. तो आपको बताना है कि इंडिया की नौसेना और के साथ भारतीय नौसेना तो है ही है, और किस देश की नौसेना ने इसमें पार्टिसिपेट करा है, तो वो है फ्रांस। इंडिया और फ्रांस के बीच ये एक्सरसाइज होती है वरुण, इसका 19वां संस्करण आयोजित करा गया है। जस्टिस नथालपति वेंकट रमन, इनको आप एनवी रमना के नाम से भी जान सकते हैं, has been sworn as the chief justice of India. तो किस नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हैं नथालपति वेंकट रमन? ये भारत के मुख्य न्यायाधीश अपॉइंट हुए हैं, तो वो हैं फोर्टी एट्थ नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हैं। अब जो 47 थे जिनको इन्होंने रिप्लेस करा है वो थे S A Bobde. Sharad Arvind Bobde forty seventh chief justice of India थे और 46 थे रंजन गोगोई। तो आपके ये फॉर्मर वाले भी आपको याद रखते चलने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Reserve Bank of India has cancelled the licence of Maharashtra based which bank due to inadequate capital. तो महाराष्ट्र भारतीय रिजर्व बैंक ने अपर्याप्त पूंजी के कारण महाराष्ट्र स्थित किस बैंक का लाइसेंस रद्द किया है? तो वो है Bhagyoday Friends Urban Cooperative Bank Limited. तो Bhagyoday Friends Urban Cooperative Bank Limited का लाइसेंस रद्द करा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won men's single title of Barcelona Open by defeating Greece Stefanos Tsitsipas? तो किसने ग्रीस के स्टेफनोस तिस्तिपास को हराकर बार्सिलोना ओपन का पुरुष एकल खिताब जीता है? तो उनका नेम आपको बताना है। बार्सिलोना ओपन किसको हराया है? ग्रीस के स्टेफनोस तिस्तिपास, जिनके द्वारा मोंटे कार्लो ओपन जीता गया था। तो राफेल नडाल ने इनको अब हराया है, ये स्पेन से हैं और इसको इनको हराकर बार्सिलोना ओपन का टाइटल अपने नाम करा है। In partnership with which bank? Aceware Fintech Services, a leading fintech service company है केरल की, इसके द्वारा लॉन्च करा गया है स्टेट का फर्स्ट न्यू बैंक। नेम क्या है? एस मनी न्यू बैंक। तो ये किस बैंक के साथ पार्टनरशिप करी है एसवेयर फिनटेक सर्विसेज ने? उन दो बैंक्स के आपको नेम बताने हैं जिनके साथ पार्टनरशिप करके केरल स्टेट का फर्स्ट न्यू बैंक लॉन्च करा है। फुली डिजिटल न्यू बैंक होते हैं ये, इसमें आपको किसी भी ब्रांच में जाने की ज़रूरत नहीं होती है, ऑनलाइन आप इसमें खाता खोल सकते हैं। तो यस बैंक और आईसीआईसीआई बैंक दोनों के साथ मिलकर साझेदारी रही है। अब आते हैं अपॉइंटमेंट पर। एमडी एंड सीईओ अपॉइंट हुए हैं national commodity and derivative exchange के, तो उनका नेम आपको बताना है। किस राष्ट्रीय कमोडिटी एंड डेरिवेटिव एक्सचेंज के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है अरुण रस्ते। अरुण रस्ते एनसीडीईएक्स के एमडी एंड सीईओ अपॉइंट हुए हैं। अरुण रस्ते का नेम आपको याद रखना है। Which state government has launched Kill Corona campaign and Yog Se Nirog program? ये दोनों किस स्टेट के गवर्नमेंट स्कीम है? किल कोरोना कैंपेन का सेकंड एडिशन लॉन्च करा है और योग से निरोग प्रोग्राम लॉन्च करा है मध्य प्रदेश ने। तो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा ये प्रोग्राम लॉन्च करे गए हैं। Name the UNICEF Goodwill Ambassador of India led the global vaccination driving during World Immunization Week. UNICEF सद्भावना राजदूत का नाम बताइए जिन्होंने विश्व टीकाकरण सप्ताह के दौरान वैश्विक टीकाकरण अभियान का नेतृत्व किया है। तो David Beckham. David Beckham goodwill ambassador रहे हैं यूनिसेफ के थ्रू वर्ल्ड इम्यूनाइजेशन वीक में। तो डेविड बेकहम का आपको याद रखना है। क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाएंगे एग्जाम में, आपको ये अच्छे से याद रखते चलने हैं, बिल्कुल लास्ट तक बने रहना है। और अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जगदीश खट्टर, इनका हाल ही में निधन हो गया है। कि किस के फॉर्मर एमडी रहे हैं? तो वो है मारुति सुजुकी के फॉर्मर एमडी जगदीश खट्टर, जिनका हाल ही में निधन हो गया है।
मारुति सुजुकी के ये मैनेजिंग डायरेक्टर थे जगदीश खट्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Rajan Mishra who has passed away recently was a renowned. अभी किस क्षेत्र से संबंधित थे, इनका प्रोफेशन क्या था राजन मिश्रा का, जिनका हाल ही में निधन हुआ है? ये फेमस सिंगर थे, भारतीय शास्त्रीय गायक, Indian classical singer Rajan Mishra, इनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है with which film has won best picture film या best film award at 93rd Academy Award और ऑस्कर 2021। तो ऑस्कर अवार्ड या बाफ्टा अवार्ड दोनों ही में सभी को सेम पर्सन रहे हैं या सेम मूवी रही है। तो नोमैडलैंड बेस्ट पिक्चर का अवार्ड जीता है ऑस्कर अवार्ड में। इसका नेम आपको याद रखना है नोमैडलैंड मूवी का, और इसी के ही डायरेक्टर हैं। वो डायरेक्टर कौन है जिनको बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है, वो हम पढ़ते हैं अब। तो who among the following has won the best director award at 93rd Academy Award और ऑस्कर 2021। तो निम्नलिखित में से किसे तिरानवेवें अकादमी पुरस्कार या ऑस्कर से सम्मानित करा गया है जो बेस्ट निर्देशक या सर्वश्रेष्ठ निर्देशक पुरस्कार? तो क्लो झाओ, नोमैडलैंड मूवी के डायरेक्टर हैं क्लो झाओ, इनको ही ऑस्कर अवार्ड और बाफ्टा अवार्ड में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेम द एक्ट्रेस। अब जो एक्ट्रेस रही हैं इन अ लीडिंग रोल, तो बेस्ट एक्ट्रेस का खिताब किसके द्वारा जीता गया है 93rd एकेडमी अवार्ड या फिर बाफ्टा अवार्ड में? तो उनका नेम है फ्रांसिसी मैकडॉर्मेंट। तो जो अभिनेत्री हैं जो बेस्ट अभिनेत्री का खिताब जीता है लीडिंग रोल में, वो हैं फ्रांसिसी मैकडॉर्मेंट। नोमैडलैंड मूवी की ये एक्ट्रेस हैं फ्रांसिसी मैकडॉर्मेंट, इनके द्वारा बेस्ट एक्ट्रेस का खिताब जीता गया है। Which song has won original song award at 93rd Academy Award और ऑस्कर 2021? तो नाइन्टी थ्रीवें एकेडमी पुरस्कार में जो बेस्ट सॉन्ग रहा है फॉर फाइट फॉर यू, 2021 में जो गीत का, जो मूल गीत का पुरस्कार जीता है फाइट फॉर यू के द्वारा जीता गया है। Which film has won the best animated feature film award at 93rd Academy Award और ऑस्कर 2021? तो किस फिल्म ने तिरानवेवें अकेडमी पुरस्कार या ऑस्कर 21 में सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म रही है, वो है सॉल। ये पुरस्कार जीता गया है वो है सॉल के द्वारा। ये बेस्ट एनिमेटेड फीचर फिल्म का अवार्ड इसने जीता है ऑस्कर अवार्ड्स में। Name the actor who won the actor in a leading role award at 93rd Academy Award या ऑस्कर अवार्ड।
तो जो बेस्ट एक्टर रहे हैं लीडिंग रोल में वो कौन है, उनका नेम आपको बताना है। जितने भी ये ऑस्कर अवार्ड दिए गए हैं, किस पर्सन को दिए गए हैं, किस मूवी को बेस्ट डायरेक्ट बेस्ट मूवी का अवार्ड दिया गया है, सब मैंने एक वीडियो में करा रखे हैं। नाइन्टी थर्ड ऑस्कर अवार्ड से आपको हमारे चैनल पर ये वीडियो मिल जाएगी, उसमें मैंने अच्छे से ये करवा रखे हैं। एंथनी हॉपकिंस बेस्ट एक्टर का खिताब इन्होंने जीता है। Actor in a leading role जो रहे हैं एंथनी हॉपकिंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been nominated central government as a director on Central Board of Reserve Bank of India. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में केंद्र सरकार द्वारा जो नामित हुए हैं अजय सेठ को नामित किया गया है। केंद्र सरकार के द्वारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में अजय सेठ को अपॉइंट करा गया है। Ajay Seth economic affair secretary भी हैं और रिवेन्यू सेक्रेटरी तरुण बजाज हैं। फाइनेंस सेक्रेटरी कौन अपॉइंट हुए हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा। मैंने अराउंड या पाँच से छः रैंक एंड इंडेक्स का टॉपिक रहा है और जो लास्ट ईयर इसमें हम डिस्कस करेंगे इंडेक्स वो कौन सी है। India has been ranked forty ninth in Chandler Good Government Index which classify 104 countries in terms of good capabilities and outcomes. Which country has top. तो इंडिया की रैंक पहले आपको याद रखनी है, 49वें स्थान पर रहा है चांडलर गुड गवर्नमेंट इंडेक्स में, जो सरकारी क्षमताओं और परिणामों के संदर्भ में 104 देशों का वर्गीकरण है। फिनलैंड के द्वारा इसमें टॉप करा गया है, फिनलैंड ने टॉप करा है। इंडिया उनचासवें स्थान पर है चांडलर गुड गवर्नमेंट इंडेक्स में। सरकारी क्षमताओं और इसके बारे में आप ये अच्छे से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके द्वारा first Mars rover will be named Zhurong after a traditional fire god. तो पारंपरिक अग्नि देवता के बाद किस देश के पहले मंगल रोवर का नाम झुरोंग होगा? तो वो है चाइना। चाइना के जो मंगल रोवर का नेम है वो क्या है? झुरोंग, जो अग्नि देवता के नेम के ऊपर रखा गया है। याद रखना है, भूलना मत। Which state has won e Panchayat Award 2021 in category first? श्रेणी फर्स्ट में ई पंचायत पुरस्कार 2021 किस राज्य ने जीता है? तो वो है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा या उत्तर प्रदेश राज्य ने श्रेणी फर्स्ट में ई पंचायत पुरस्कार जीता है। अभी हाल ही में अपॉइंट करा गया है acting chief justice of Calcutta high court. Calcutta उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में जिन्हें अपॉइंट करा गया है वो हैं राजेश बिंदल। राजेश बिंदल को अपॉइंट करा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a bid to revamp up oxygen capacity and strengthen the supply chain, the Confederation of Indian Industry has formed a task force on oxygen supply chain.
अब इस कमेटी के आपको बताना है <clears throat> कि चेयरमैन कौन है। भारतीय उद्योग परिसंघ ने ऑक्सीजन आपूर्ति श्रृंखला पर एक टास्क फोर्स का गठन करा है। अब ये करेगा क्या, तो इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं शेषगिरी राव एमबीबीएस। ऑक्सीजन की क्षमता को बढ़ाने और आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत करने के लिए इस कमेटी को बनाया गया है। इसके चेयरमैन हैं Seshagiri Rao MBS. Next question है, According to the latest military expenditure database published by the Stockholm Industries Peace Research Institute, India was the third largest military spender in a world 2020, behind only the। अब किन दो देश जो इंडिया से ऊपर हैं उनका नेम आपको बताने हैं। Stockholm International Peace Research Institute Institute द्वारा प्रकाशित नवीनतम सैन्य व्यय डेटाबेस के अनुसार 2020 में जो भारत दुनिया का तीसरे सबसे बड़ा सैन्य खर्च करने वाला देश है, अमेरिका टॉप पर है, जो सबसे ज़्यादा खर्चा करता है सैन्य खर्च पे वो अमेरिका है, चाइना सेकंड प्लेस पर है और भारत है थर्ड, भारत तीसरे स्थान पर है। तो आपको ये तीनों याद रखने हैं कि इंडिया कितने प्लेस पर है, थर्ड प्लेस पर है। Which country's cabinet cleared a proposal to ban on burqas in a public place due to national security concern? तो किस देश ने मंत्री, किस देश के मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय सुरक्षा चिंताओं के कारण सार्वजनिक स्थानों पर बुर्का पर प्रतिबंध लगाने का प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो वो है श्रीलंका। श्रीलंका गवर्नमेंट के द्वारा जितने भी सार्वजनिक स्थान हैं उस पर राष्ट्रीय सुरक्षा चिंताओं के कारण बुर्के पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो ये श्रीलंका गवर्नमेंट, श्रीलंका के द्वारा इसको लाया गया है। Who has been, who has inaugurated India's first 3D printed house at the Indian Institute of Technology IIT Madras campus? तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास परिसर में भारत के पहले 3D मुद्रित घर का उद्घाटन निर्मला सीतारमण ने करा है। First 3D printed house Indian Institute of Technology Madras campus में निर्मला सीतारमण के द्वारा इसका उद्घाटन करा गया है। डीआरडीओ ने अभी हाल ही में कंडक्ट करा है एक successful maiden test firing of the fifth generation Python 5 missile. The state of art missile is which type of missile? तो डीआरडीओ ने पांचवी पीढ़ी के पाइथन 5 मिसाइल का सफल परीक्षण फायरिंग किया है। अत्याधुनिक मिसाइल ये किस टाइप की मिसाइल है? तो एयर टू एयर मिसाइल है, ये हवा से हवा में वार करने वाली मिसाइल है।
Which country has launched a robot prototype named Neo zero one to clear space debris? तो किस देश ने अंतरिक्ष मलबे को साफ करने के लिए नियो जीरो वन नाम से एक रोबोट प्रोटोटाइप लॉन्च किया है? तो वो है चाइना। तो चाइना का नियो जीरो वन है, रोबोट प्रोटोटाइप है और ये अंतरिक्ष मलबे को साफ करने के लिए लॉन्च करा है चाइना ने। तो आपको याद रखना है चाइना का है ये नियो जीरो वन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को लाइक या सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Who has been appointed as a brand ambassador of Asus? Asus एक स्पोर्ट बियर ब्रांड है, रविंद्र जडेजा को इसका ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त करा गया है। तो एसिस के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? Ravindra Jadeja. Who among the following has won Wild Innovator Award 2021? निम्नलिखित में से किसने वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड 2021 ये जीता है? तो वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड किसके द्वारा विन करा गया है या किसको दिया गया है? कीर्ति के करंत। कीर्ति के करंत वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड 2021, इनका नेम आपको याद रखना है। Who has been designated as a finance secretary? अब आ गए फाइनेंस सेक्रेटरी, वित्त सचिव के रूप में किसे नामित किया गया है? तो वो है टीवी सोमनाथन। टीवी सोमनाथन को फाइनेंस सेक्रेटरी के रूप में अपॉइंट करा गया है। तो revenue secretary Tarun Bajaj, economic affair secretary Ajay Seth और जो फाइनेंस सेक्रेटरी बने हैं वो कौन है? टीवी सोमनाथन। तो इनका नेम भी आपको याद रखना है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has become first country to announce regulation of the use of self driving vehicle at slow speed on motorways? तो यूके के द्वारा इसको लाया गया है। मोटर चालित वाहनों पर धीमी गति से वाहन चलाने के नियमन की घोषणा करी है यूके ने। तो आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank has launched the digital and contactless banking platform Merchant Stack for retail merchants? किस बैंक ने खुदरा व्यापारियों के लिए डिजिटल और संपर्क रहित banking platform Merchant Stack launch करा है? तो वो है आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा मर्चेंट स्टैक लॉन्च करा गया है फॉर रिटेल मर्चेंट्स। तो आपको ये याद रखना है, खुदरा व्यापारियों के लिए ये मर्चेंट स्टैक लाया गया है आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा। Which bank has emerged as a top arranger of corporate bond deal in 2021? Financial year 2021 का ये में कौन सा बैंक कॉर्पोरेट बैंक सौदों के शीर्ष व्यवस्थापक के रूप में उभरा है? तो वो है एचडीएफसी बैंक। तो एचडीएफसी बैंक का नेम आपको याद रखना है, मुंबई महाराष्ट्र में हेडक्वार्टर है एचडीएफसी बैंक का भी और आईसीआईसीआई बैंक का भी।
अब हाल ही में किसे अपॉइंट करा गया है new chairman of board of Bajaj Auto? निम्नलिखित में से किसे बजाज ऑटो के बोर्ड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो वो हैं नीरज बजाज। नीरज बजाज को अपॉइंट करा गया है chairman as a board of Bajaj Auto. तो जितने भी क्वेश्चन थे पूरे मंथ के, वो सारे तो मैंने इसमें कवर नहीं करे हैं। वो जितने भी क्वेश्चन रहते हैं करंट अफेयर से संबंधित, वो फोर पीडीएफ होंगी जो वीकली करंट अफेयर के नेम से आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी। पहले आप उनकी पीडीएफ पढ़िएगा, बाद में इस मंथली करंट अफेयर की पीडीएफ भी मैं उसमें डलवा दूंगा। आप इसको जब पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि आपने सारे क्वेश्चन अच्छे से रिवाइज कर लिए हैं। तो पूरे मंथ में अप्रैल के जितने भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर रही है वो सब मैंने इसमें आपके साथ डिस्कस करी है। अगर आपको लग रहा है कि सेशन अच्छा है तो लाइक करना ना भूलें। तो जितने भी करंट के टॉपिक थे एमसीक्यू के तौर पे मैं आपको इसमें लेके आया हूँ, वन बाय वन उसमें हमने डिस्कस करा है और साथ ही उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी मैंने इसमें बताया है। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करना ना भूलें, कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसा लगा और साथ ही जहां तक रिच हो इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप हर जगह वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएगा। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं करा है, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। अब इससे क्या होगा, जितनी भी अपकमिंग वीडियोज़ होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको डे बाय डे मिलता रहेगा। तो गुड बाय।